नमस्कार, उत्राखन साइन्स एजुकेशन रिसर्ट सेंटर में आप सभी का स्वागत है। योसर्क राज्य में प्रध्योग्य की आधारित, विज्ञान शिक्षा, सुलब करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तक्नीकी युग में शिक्षा पद्दती में सम्यक बदलाव की आवशक्ता को ध्यान में रखते हुए, शिक्षा के सभी स्तरों तक ICT के समावेश से और विशेशग्यों के माध्यम से विक्सित, इकंटेंट, सुदूर, छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि इकंटेंट एक मुल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मक्ता में वृध्धी करने में सहायक होगा। धन्यवाद। आईए दोस्तों इस वीडियो में हम इस उधारन को हल करेंगे। इन तरीकों में से कितने में जो भी यहाँ पर उत्तर आएगा उनमें से कितने तरीके ऐसे होंगे जहां पर अब हमें यहाँ पर इसके पांच और पार्ट दिये गए हैं। जैसे कि पहला पार्ट कहता है, चार पत्ते एक ही प्रकार के हैं, दूसरा पार्ट कहता है, चार पत्ते चार भिन प्रकार के हैं, तीसरा पार्ट कहता है कि तस्वीरे हैं, हो सकता है आपको ये शायद से उतने अच्छे से समझ में नहीं आ रहा होगा, तो इसके लिए हम पहल ये तार्ष के पत्तों को समझते हैं तो देखिए तार्ष के गड़ी में कुल बावन पत्ते होते हैं अब ये बावन पत्ते जो हैं ये चार तरीके के होते हैं और वो चार तरीके हैं ये और हर तरीके में तेरा पत्ते होते हैं यानि कि कि तेरा पत्ते किसके होते हैं पान के होते हैं उसके बाद तेरा पत्ते होते हैं इंट के उसके बाद तेरा पत्ते होते हैं चीडी के और उसके बाद तेरा पत्ते होते हैं हुकुम के क्या ये बाद समझ में आई यानि कि एक ताश की गड़ी में ये चार तरीके के पत्ते होत देखिए जिसमें यहाँ पर लिखा हुआ है जे इसे कहा जाता है गुलाम का पत्ता जिसे इंग्लिश में जैक कहते हैं उसके बाद यह जो पत्ता है जिसमें क्यू लिखा गया है इसे कहते हैं बेगम और इंग्लिश में इसे क्वीन कहते हैं और उसके बाद यहाँ पर के लि और हर प्रकार में तीन पत्ते ऐसे हैं जिनमें तस्वीरे हैं तो अगर हम आप से कहें कि ऐसे कितने पत्ते हैं इस पूरी ताश की गड़ी में जिनमें तस्वीरे हैं तो आप क्या कहेंगे? चार तियां बारा, तो ये बारा पत्ते ऐसे होंगे, जिने की हम कहेंगे, इनमें तस्वीरे हैं. अब यहाँ पर एक पत्ता ऐसा होता है, जिसमें की ए लिखा हुआ होता है, इसे कहा जाता है इक्का, तो आप देख पा रहे होंगे, कि हर प्रकार के पत्ते में एक इक्का है, तो यदि हम कहें कि इस पूरी ताश की गड़ी में हमें कितने इक्के मिलेंगे, तो ऐसे हमारे पास चार इक्के होंगे. अब यहाँ पर इक्के से लेकर के, दस अंक तक के जो पत्ते हैं, इन्हें हम इस सरी के से लिख सकते हैं. समझ में आया, यानि कि हमारे पास कुल बावन पत्ते हैं, जिन में से की चार प्रकार के पत्ते होते हैं, हर प्रकार में तेरा पत्ते होते हैं. अब इन तेरा में से तीन पत्ते ऐसे हैं जिनमें तस्वीरे होती हैं बचे दस पत्ते जो कि एक से लेकर के दस तक है एक वाले को कहा जाता है इक का समझ में आए आपको और चार प्रकार हम पे कौन-कौन से हैं पान, इंट, चीडी, हुकुम यहाँ पर एक और चीज़ है जो आप देख सकते हैं वो ये कि जो पान और इंट के पते हैं वो किस रंके हैं लाल रंके हैं दिखा आपको यानि कि इस पूरी ताश की गड़ी में हमारे पास कितने लाल पते हैं 13 और 13 यानि कि 26 लाल पते हैं इसी प्रकार से जो चीडी और हुकुम के पत्ते हैं, वो किस रंके हैं? वो हैं काले रंके. तो ये भी आ जाएगा 26. तो ये कुछ बेसिक सी बाते हैं एक तार्ष की गड़ी से जुड़ी हुई, जो आपको पता होनी चाहिए, यदि आप तार्ष की गड़ी के प्रशन हल करन चाहते हैं, जो कि अकसर आपसे पूछे जाएंगे. चलिए, अब आते हैं वापिस से इस प्रशन पर. तो यहाँ पर हमें ये कुछ प्रशन पूछे गए हैं. तो सबसे पहला प्रशन है कि बावन ताशों की एक गड़ी से चार पतों को चुणने के तरीकों की संख्या क्य है. तो बेहद आसान है ये. हमारे पास कुल पत्ते हैं बावन और इन में से हमें कितने पत्ते चुनने हैं? चार. यानि कि यहाँ पर N का मान हो गया बावन और एक बार में हमें चार पत्ते लेने हैं तो R का मान हो गया चार. और क्योंकि हमें यहाँ पर क्रम नहीं देखना है यानि कि ये किया जा सकता है ncr तरीकों से जो कि हो जाएगा 52 c 4 तो ये कितना आ जाएगा 52 factorial upon 4 factorial गुणा 52 minus 4 यानि कि 48 factorial ठीक है अब यहाँ पर इस 52 factorial को हम किस तरीके से लिखेंगे यहाँ पर आ जाएगा 52 गुणा 51 गुणा 50 गुणा 49 गुणा 48 factorial और 48 factorial से 48 factorial कर जाएगा ठीक है यहाँ पर 4 factorial को हम कैसे लिख सकते हैं 4 गुणा 3 यहाँ पर लिख देते हैं गुणा 3 गुणा 2 गुणा 1 अब यहाँ से यह कर जाएगा 4 एकम 4 और यहाँ गया 13 अब यहाँ से यह कर जाएगा यहां पर आ जाएगा सत्रा, फिर दो से यह पचास कर जाएगा, तो यहां पर पचिस आ जाएगा, और जब आप इसे गुणा करेंगे, तो आपको मिलेगा 2,70,725 तो जो यहां पर इस प्रश्ण में पूझा गया था, उसका उत्तर हमें यह मिला, अब हमने देखा कि हमें यह यहां पर पांच और पार्ट दिये गए हैं, तो यह करने के लिए सबसे पहले शिरुवात करेंगे इस भाग से, तो जो यह बाकी प्रशन है, यह अभी के लिए यहां से हटा देते हैं, और आप इस मान को एक बार अपने कॉपी में लिख लीजिए, तो चलिए अब आते हैं तो यहां पर कहा गया है, चार पत्ते एक ही प्रकार के हैं, मैंने आपको भी बताया था कि एक प्रकार के हमारे पास कितने पत्ते होते हैं, समझ मारे आपको, तो देखिए, हो सकता है कि वो चारों पत्ते इंट के हो, है ना, तो इंट के चारों पत्ते हम कितने तरीकों से चुन पाएंगे, 13, C, 4 तरीकों से, तो यहां पर लिख देते हैं कि इंट के पत्ते, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि वो चार पत्ते इंट के ना हो करके पान के ह है ना? तो ऐसे में हम इन्हें कितने प्रकार से चुन पाएंगे तो 13C4 और इसी तरीके से जो बाकी दो प्रकार बच गए उन में से भी हम 13C4 तरीकों से इन 4 पत्तों का चुनाव कर सकते हैं जैसे की 4 पत्ते हो सकता है चिडी के हूं या फिर चारो पत्ते हुकम के हो तो यदि आप यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर क्या हो रहा है अकेले ही चार पत्तों को चुन लिया गया है है ना एक तरीका यह है साथ ही यहाँ पर एक और चीज हो रही है कि चार पत्ते जो है इस तरीके से जोड़ना इस बात को आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से ध्यान रखना है अब क्यूंकि यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है या दिख रहा है तो यहाँ पर हम इन चारों को आपस में जोड लेंगे अब क्यूंकि यह चारों ही 13C4 हैं तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं 4 गुणा 13C4 ठीक है तो यह खे आ जाएगा 4 गुणा 13 फेक्टोरियल अपॉन 4 गुणा 13-4 यानिकी 9 फेक्टोरियल आएए से थोड़ा सा और हल करें तो 13 फेक्टोरियल को हम लिखेंगे 13 गुणा 12 गुणा 11 गुणा 10 और यहाँ पर गुणा 9 फेक्टोरियल क्यूंकि हमें हर में दिखा कि हमने 9 फेक्टोरियल लिखा था ठीक है तो यह आ जाएगा 4 फेक्टोरियल अब 9 फेक्टोरियल से 9 कट जाएगा चार factorial को हम कैसे लिख सकते हैं जी हाँ 4 factorial को हम लिखतेंगे 4 गुणा 3 गुणा 2 गुणा 1 तो यहाँ पर 4 से 4 कट जाएगा यहाँ पर आ जाएगा 4 ठीक है यहाँ पर आ जाएगा 5 अब यहाँ पर बच्चा 13 4 11 और 5 और इन सभी को आपस में जब आप घुणा करेंगे तो आपको मिलेगा 2860 यानि की जो हमने निकाला था कि 2,70,725 तरीकों से हम 52 पत्तों में से 4 पत्तों को चुन सकते हैं तो इन तरीकों में से 2860 तरीके ऐसे हैं जिनमें की 4 ही पत्ते एक ही प्रकार के होंगे समझ में आए आपको ये बात तो यहाँ पर इस चीज को लिख लेते हैं और अब आते हैं इसके दूसरे भाग पर यहाँ पर कहा गया है 4 पत्ते 4 भिन तरीके के हैं इसका मतलब जो 4 पत्ते हम चुन रहे हैं वो कुछ इस प्रकार से हों एक पत्ता तो हो पान का ठीक है एक पत्ता हो चिड़ी का एक पत्ता हो इट का और एक पत्ता हो हुकम का समझ में आया इतना अब देखिए यदि हम पान के पत्तों में से एक ही पत्ता चुनना चाहते हैं तो क्यूंकि पान के कुल तेरा पत्ते होते हैं, तो तेरा पत्तों में से हमें एक पत्ता चुनना है, तो ये हम तेरा सी एक तरीक से कर पाएंगे, और इसी प्रकार से चिड़ी का भी एक पत्ता हम तेरा सी एक, और इट का भी, और हुकम का भी इसी प्रकार से चुन पाएंग फिर ऐसा करेंगे यानि कि सभी को हम साथ में करेंगे तो और आएगा और मैंने आपको बताया था कि जब भी और आएगा तब हम क्या करते हैं गुणा करते हैं यानि कि यहां पर आएगा और यह आजाएगा तेरा फेक्टोरियल अपॉन एक फेक्टोरियल गुणा तेरा माइनस एक यानि कि बारा फेक्टोरियल और इसी प्रकार से यहां पर बाकियों में भी हम यही लिखेंगे क्योंकि एक फेक्टोरियल का मान होता है एक है ना और यहां पर बच जाएगा बारा फेक्टोरियल और यहां पर जो यह तेरा फेक्टोरियल है इसे हम किस तरीके से लिख सकते हैं तेरा गुणा बारा फेक्टोरियल सभी में यह करेंगे यानि कि यहां पर हमें मिलेगा 13 गुणा 12 factorial upon 12 factorial तो 12 factorial से 12 factorial कट जाएगा और हमें क्या मिल जाएगा यहां पर आजाएगा 13 की घाच 4 जो की आएगा 28561 यानि कि जो हमने देखा था 2,70,725 तरीकों में से 28561 तरीके ऐसे होंगे जिनमें की चारो पत्ते भिन प्रकार के होंगे चल यह बात करते हैं अगले भाग की यहां पर कहा गया है तस्वीरे हैं यानि कि कितने ऐसे तरीके होंगे जहां पर यह चारो पत्तों पर तस्वीरे होंगी मैंने आपको बताया था कि पूरी तार्ष की गड़ी में ऐसे 12 पत्ते होते हैं जिनमें की तस्वीरें होती हैं ठीक है तो अब इन 12 पत्तों में से हमें 4 पत्ते चाहिए तो ये हम 12 सी 4 तरीकों से कर सकते हैं और ये आजाएगा 12 factorial upon 4 factorial गुणा 12 minus 4 यानि की 8 factorial तो ये आजाएग 12 गुणा 11 गुणा 10 गुणा 9 गुणा 8 factorial अपॉन 4 गुणा 3 चार factorial को हम लिख सकते हैं इस प्रकार से और 8 factorial को ऐसे ही लिख दिया तो यहाँ पर 8 factorial से 8 factorial कर जाएगा 4 और 3 से ये 12 कर जाएगा 2 से ये 10 कर जाएगा ठीक है तो यहाँ पर 5 आ जाएगा और यहाँ पर हमें मिलेगा 495 यानि की 495 तरीके हैं कि हम जो 4 पते चुनेंगे वो कैसे होंगे उनमें तस्वीरे होंगी ठीक है चलिए बात किरते हैं अगले भाग की अगले भाग में कहा दो पत्ते लाल रंके और दो काले रंके हैं तो देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर और लिखा गया है यानि कि गुणा होगा ठीक है? अब दो पत्ते चाहिए हमें लाल मैंने आपको बताया था कि पूरी ताश की गड़ी में लाल रंके कितने पत्ते होते हैं? 26 होते हैं और कौन-कौन से पान और इट के तो 26 पत्तों में से हमें दो पत्ते चुनने हैं ये हम 26C दो तरीकों से कर पाएंगे इसी प्रकार से दो काले रंग के पत्ते भी हम 26C दो तरीकों से कर पाएंगे क्योंकि चीडी और हुकुम को मिला करके 26 पत्ते होते हैं जो कि काले रंगे होते हैं तो यहाँ पर आएगा 26 फैक्टोरियल अपॉन 2 फैक्टोरियल गुणा 26 माइनिस दो यानि कि 24 फैक्टोरियल और यहाँ पर भी आ जाएगा 26 factorial upon 2 factorial गुणा 24 factorial अब इस 26 को हम लिख सकते हैं 26 गुणा 25 गुणा 24 factorial और यहाँ पर भी हम यही लिख देंगे अब 24 factorial से 24 factorial कट जाएगा 2 factorial होता है 2 के बराबर तो यहाँ पर आ जाएगा 13 ठीक है और यह हमें मिल जाएगा एक लाख 5625 के बराबर यानि कि हमारे पास इतने तरीके हैं जिनमें चार पत्तों में से दो पत्ते लाल रंग और दो पत्ते काले रंग के होंगे चलिए अब आते हैं अगले भाग पर जो कि इसका आखरी भाग भी है इस भाग में कहा गया है सब ही पत्ते एक ही रंके हैं यानि कि जो चुने गए चार पत्ते हैं या तो वे सब ही लाल रंके हों या फिर सब ही काले रंके हों ध्यान दीजेगा यहां पर मैं क्या कह रही हूं या तो सब ही लाल रंके हों या फिर काले रंके हों अब लाल रंग के हमारे पास कितने पत्ते होते हैं 26 यानि कि 26 पत्तों में से हमें चार पत्तों का चुनाव करना है तो ये 26 सी चार तरीकों से किया जा सकता है ठीक इसी प्रकार से यदि हमें 26 काले पत्तों में से चार का चुनाव करना होगा तो वो भी 26 सी चार तरीकों से किय आजाएगा और क्योंकि यहां पर लिखा हुआ है या क्योंकि देखिए अपने आप में यह जो है इसमें हमें चार पत्ते मिल रहे हैं और इसी तरीके से अपने आप में यहां पर भी हमें चार पत्ते मिल रहे हैं तो यह तो यह हो यह तो ऐसे में हम यहां पर इन्हें जोडत गुणा 26 माइनस 4 फैक्टोरियल यानि कि कितना 22 फैक्टोरियल और जब आप इसे हल करेंगे तो आपको मिलेगा 29,900 यानि कि हमारे पास 29,900 तरीके हैं जहां पर सभी 4 पत्ते एक ही रंके हों या तो काले या फिर लाल तो समझ में आया आपको? तो यहां पर हमने इन सभी भागों को हल किया और हमें ये सभी उत्तर मिलें मैं उमीद करती हूँ कि इस उधारण से आपको और भी जादा समझ में आया होगा कि संचे को किस तरीके से हम प्रयोग करते हैं और ऐसे ही यदि आप भी खुब सारे पिस हो जाएगी.